अज़ान देता है तो अज़ान नहीं दे पाएगा परिंदा। अगर आपने बर्ड को जल्दी ठीक करना है, ये कम्बिनेशन बनाया है मैंने। बाज़ औक़ात Antibiotics का चूज़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब ज़ाहिर है उसको प्रॉब्लम तो आ गई है, आपने एंटीबायोटिक दे दिया, एंटीबायोटिक का स्ट्रेस भी तो होता है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? सर्दियां ऑलमोस्ट आ चुकी हैं, Birds को हमने पिंजरे में बंद करना शुरू कर दिया है। कंट्रोल शेड के अंदर मिनिमम वेंटिलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। दिन के टाइम थोड़ा बहुत पैड चलते हैं, लेकिन नए आने वाले चूज़े के अंदर ब्रूडर चल रहा है। और घर में रखने वाले मुर्गियां ओपन शेड में पर्दे आप लोगों ने परचेज़ कर लिए होंगे, शीट्स लगानी शुरू कर दी हैं खुडों के ऊपर, पिंजरों के ऊपर। अब इस एनवायरनमेंट में जो मसला सबसे ज़्यादा पैदा होता है वो होता है सांस का। मेरी चार वीडियोस आ चुकी हैं विंटर सीरीज़ के हवाले से और उसमें तीन बीमारियों का ताल्लुक सांस के साथ है, जैसे कि इन्फेक्शियस कोराइजा लेटेस्ट वीडियो है, फाउल कॉलरा सांस के साथ रिलेटेड है और तीसरी एस्परजिलोसिस। होता यह है सांस की बीमारी आती क्यों है? होता यह है कि जब आप परिंदे की रिक्वायरमेंट है, फ़र्ज़ करें पाँच सी एफ एम की cubic feet per minute air उसको चाहिए पर के जी, हम उसको दे रहे हैं वन या हम उसको दे रहे हैं टू, मैं मिसाल के तौर पे बात कर रहा हूँ। ये तो होगी कंट्रोल शेड्स की बात। ओपन शेड में तो ये एस सी एफ एम भी हम दे नहीं पा रहे होते, खुडों के अंदर नहीं दे पा रहे होते। उसकी वजह यह है कि कोई सिस्टम ही नहीं है वेंटिलेशन का। दो तरफ जालियां हैं, दो तरफ दीवारें हैं, या छत के ऊपर काने की छत डली हुई है। हमने दस पंद्रह परिंदों को एक ही जगह पे दाखिल कर देना है शाम, और बाहर से खुड्डे का दरवाज़ा पिंजरे का बंद कर देना है और रात को वो एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं। वहाँ पे क्या होता है, हवा की कमी होती है, फ्रेश ऑक्सीजन नहीं है, लंग्स कॉम्प्रोमाइज़। इन मसाइल के साथ हमारा बर्ड टैकल कर रहा होता है। अल्टीमेटली फिर रेशा बनना शुरू होता है, फिर डिफरेंट इम्यूनो सप्रेशन में जाएगा और बीमारियां अटैक कर जाती हैं। सांस का मसला फिर फैलता बहुत ज़्यादा है। एक परिंदे को आया, आपने उनको साथ साथ जोड़ दिया तो ड्रॉपलेट्स के ज़रिए, फोमाइट्स के ज़रिए, कॉन्टैक्ट के ज़रिए एक परिंदे से दूसरे परिंदे में बीमारी शिफ्ट होना शुरू हो जाती है। कंट्रोल शेड्स के अंदर चीज़ें स्ट्रीमलाइन चल रही होती हैं, एक प्रॉपर वेंट्स के ज़रिए हवा आ रही होती है, ठीक है, उसमें इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं बनता। कंट्रोल शेड्स में हम उसको डील करते हैं। अगर कोई सांस का मसला है, सांस से रिलेटेड इशू है, तो हम उसमें ड्रग ऑफ चॉइस सांस की वाली दे रहे होते हैं। साथ साथ हम कम्बिनेशन में कोई ऐसी चीज़ें भी डाल रहे होते हैं जिससे उसकी इम्यूनिटी बेहतर हो जाए और उसकी गट हेल्थ भी बेहतर। घर में और छोटे पैमाने पे हज़ार बर्ड है, पाँच सौ बर्ड है, उसमें बाज़ औक़ात Antibiotics का चूज़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जब मैं रिकमेंड करता हूँ आप Tylosin डॉक्सी दें तो आप सेवनटीन थाउजेंड वाली Tylosin डॉक्सी का डब्बा आपको मिलेगा। इससे छोटी पैकिंग में आधा किलो में आपको नौ हज़ार का मिल जाएगा, या अगर आप इससे कम पोटेंसी में आएंगे तो छः सात हज़ार का मिलेगा। मुश्किल होता है। उस सूरत में फिर Antibiotics को रिकमेंड मैं करता हूँ इंजेक्टेबल्स की फॉर्म में, कि आपने अगर आपने बर्ड को जल्दी ठीक करना है, सस्ते तरीके से ठीक करना है, फिर आप इंजेक्शन लगाएंगे। आपको इनके रेट्स भी मैं बताऊंगा। तीन इंजेक्शंस का कॉम्बिनेशन मैंने बनाया है जो काफ़ी सारी बीमारियों का हल करेगा, और आपने इनको लगाने का तरीका भी मैं बताऊंगा। वो वीडियो पड़ी हुई है ऑलरेडी, आप उसको देख सकते हैं। मैं सिर्फ ये बताऊंगा कि लगाना कैसे है और आपने इनको मिक्स कैसे करना है, डोज इनकी क्या है, काम क्या करते हैं, और इसके साथ साथ फिर आप खाने में क्या दे सकते हैं, आपने और हिफाजती तदाबीर क्या करनी है। कंट्रोल शेड के अंदर भी ये इंजेक्शन लगाए जाते हैं। ऑरल मेडिकेशन से जब मामला ऊपर हाथ से हमारे निकल जाता है, फिर मैं रिकमेंड करता हूँ इंजेक्शंस, और इंजेक्शंस के हवाले से भी वीडियो चैनल के ऊपर पड़ी हुई है। सारी चीज़ों को हम सांस की रिलेटेड बीमारियाँ, उनके आज ट्रीटमेंट आपको बताया जाएगा। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और उन 40% लोगों का हिस्सा बने जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देखते हैं। 60% लोग विदाउट सब्सक्रिप्शन देखते हैं। आप देखें, अगर वो 60% भी सब्सक्राइब करें, आपकी बात कर रहा हूं मैं, I am talking to you brother, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, गूगल अकाउंट बनाएं, जीमेल का लॉगिन करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए लाइक करते जाइएगा, घंटी के बटन को लाजमी दबाइएगा, हमसाए की घंटी नहीं, बाद में मेरा नाम ना लीजिएगा। यहाँ पे बेल आइकन के बटन को आपने दबाना है। वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सांस का मसला अब आपके परिंदे को आ गया, परेशान नहीं होना आपने, बिल्कुल पैनिक नहीं करना। सांस के मसले में अब आपके परिंदे को क्या प्रॉब्लम आ सकती है, अब जो बंदा पहली दफ़ा वीडियो देख रहा है उसके लिए हमने बताना भी तो है ना कि क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है। आपके परिंदे को जो प्रॉब्लम आ सकती है वो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। Sneezing करेगा, कफिंग करेगा, बार बार अपने सर को झटकेगा, मुंह खोल के सांस लेगा, खुर खुर की आवाज़ें करेगा, या आवाज़ उसकी बिल्कुल चेंज हो जाएगी। अगर मुर्गा अजान देता है तो अजान नहीं दे पाएगा परिंदा। अगर आपका तोता, आपका pigeon, आपका parrot, अगर वो चहक रहा था तो वो चहकना बंद कर देगा, सुकड़ के बिल्कुल ढीला होकर बैठ जाएगा, खाना पीना कम कर देगा। अगर अंडे पे है तो अंडे की प्रोडक्शन गिर जाएगी, अगर ब्रीडिंग पे है तो ब्रीड नहीं करेगा, और अगर ब्रीडिंग कर रहे हैं तो अंडे फर्टाइल नहीं आएंगे क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर प्रॉब्लम चल रहा है। लेथार्जी होगी, डिप्रेशन होगा, इम्यूनोसप्रेशन होगा, अदर बीमारियों का अटैक भी हो सकता है। नाक से नज़ला गिर रहा होगा, आंखों के अंदर पानी होगा, सर सर स्वेल हो जाएंगे। ढेर सारे मसाइल हैं सांस के जिनको हल करना बहुत ज़रूरी है, तो हम हल करेंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपके परिंदे को आराम भी आएगा। इन तमाम मसाइल में सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है डायग्नोसिस। आपने डायग्नोज करना है कि आपके बर्ड को वायरल है, बैक्टीरियल है या फंगल है। ये तीन चीज़ों से अगर आप निकल गए तो फिर आपके लिए ये तीन इंजेक्शन हैं। डायग्नोसिस का फ़र्क मैं आपको बताता हूँ। अगर आपके परिंदे के मुंह में छाले हैं, ज़ुबान के ऊपर हैं, तालू के ऊपर छाले हैं, मुंह खोल के अंदर देखते हैं तो छाले बने हुए हैं, या उसने क्रॉप इम्पैक्शन की हुई है, उसको आ, पोटा उसका जाम हो गया है और उसको Fever नहीं है और बगैर साउंड के वो मुंह खोल के सांस ले रहा है, तो आपके बर्ड को फंगल इन्फेक्शन है। अगर आपके परिंदा बड़ी तेज़ी से इससे बीमार हुआ है, मुंह खोल के खींच के सांस ले रहा है, साथ साथ ग्रीन कलर की बीट कर रहा है या पीले कलर की कर रहा है, इसके अंदर म्यूकस प्लग मिला है इतना लंबा ट्रेकिया के अंदर, या उसके अंदर आपको वायरस की निशानियां मिली हैं, तो फिर उस सूरत में भी आप इंजेक्शन्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आप किस सूरत में इंजेक्शन का इस्तेमाल करेंगे? जब आपको ये कन्फर्म हो कि ये बैक्टीरियल प्रॉब्लम है। आज का जो हमारा टॉपिक है ये तीन इंजेक्शन्स के ऊपर है। इसमें एंटीबायोटिक और इम्यूनोसप्रेशंस को निक-, से निकालने के लिए ये एक कम्बिनेशन बनाया गया है। पहला जो इंजेक्शन हम आज डिस्कस कर रहे हैं इन तमाम बीमारियों के लिए ड्रग ऑफ चॉइस, वो है Tylosin. ये इंजेक्शन आप किसी कंपनी की मशहूरी के लिए नहीं है, मुझे जो मिला अवेलेबल था मैंने वो परचेज़ कर लिया, मैं आपके सामने बैठा हूँ। इसमें इन ये कंपनियाँ हम डॉक्टर्स को, स्पेशली ह्यूमन जो हमारे एनिमल हम डॉक्टर्स हैं, हमें कोई रॉयल्टी पे नहीं करती। ह्यूमन साइड पे तो ये बड़ा भाग भाग के पैसे देते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी वेटनेरियंस को इतने रिकग्निशन नहीं है। आप लोगों की शफ़क़त है, आप चैनल पे आते हैं, मोहब्बत करते हैं, सवाल पूछते हैं, इज़्ज़त देते हैं। और ये बायोलैब कंपनी का है, ट्वेंटी परसेंट इसका, टाइलोमिक्स ट्वेंटी इसका नाम है, और ये इसमें ट्वेंटी परसेंट Tylosin है। इसकी प्राइस है जी, कहाँ है प्राइस है, नौ सौ पचहत्तर रुपये, और ये है सौ एम एल। आपके बर्ड में हल्का मसला है, सिर्फ कुछ हद तक बीमारी है, तो आपने कोई नज़ला नहीं है, ज़ुकाम नहीं है, ज़्यादा खरखर नहीं है, तो आप टाइलोमिक्स यानी Tylosin अकेली भी लगा सकते हैं। कितनी लगानी है? एक एम एल दस किलोग्राम बॉडी वेट के लिए लगती है। एक एम एल दस किलोग्राम बॉडी वेट के लिए लगती है। और जब आप एक किलोग्राम का परिंदा है या पाँच सौ ग्राम से एक किलो का परिंदा है, तो उसके लिए ये आपकी डोज होगी पॉइंट वन एम एल, और ये तीन से पाँच दिन आप इंजेक्ट कर सकते हैं। जब आपका परिंदा पंद्रह सौ से दो हज़ार ग्राम का होगा तो फिर इसका पॉइंट टू लगेगा। तो दूसरा इंजेक्शन जो कम्बिनेशन में आप देंगे, अगर आपके परिंदे का सर भी सूजना शुरू हो गया है, उसके घुटने सूजना शुरू हो गया, Mycoplasma साइनोवियाई का प्रॉब्लम भी साथ आ गया है, उसको Fever भी साथ हो रहा है, अब आप समझ रहे हैं, अब आप इस टेंशन में हैं कि यार मैंने Tylosin तो देना है, लेकिन साथ में कौन सा इंजेक्शन मिक्स करूं, ये बहुत बेहतर कम्बिनेशन है। ये बेहतर कम्बिनेशन इसलिए है, एक तो इसके अंदर है Oxytetracycline ओ टी सी। ये दो इंजेक्शन आपने कब देने हैं? अब आपके परिंदे में सांस का मसला है, साथ साथ सर सूज गया है, नज़ला बहुत ज़्यादा गिर रहा है, ढीला होकर बैठ गया है, तो अब आप ये वाले दोनों देंगे। अब क्या करेगा, Tylosin का मैक्रोलाइड है, ये रिस्पिरेटरी इन्फेक्शंस के लिए ड्रग ऑफ चॉइस है, इसके साथ Oxytetracycline भी ड्रग ऑफ चॉइस है। डुआसोल के, डुआसोल के नाम से ये इंजेक्शन है और ये फिफ्टी एम एल का इंजेक्शन मिला है जनाब सात सौ छप्पन रुपये का। ये भी एक M L for ten K G body weight लगेगा, वन एम एल पर टेन के जी बॉडी वेट। ये भी पट्ठों में लगेगा, चेस्ट में लगाएंगे, इस तरफ दिल होता है, इस तरफ लगाएंगे चेस्ट में, और ये भी उसी के अंदर। तो कितना लगेगा ये भी point one M L for one K G. अगर वन के जी से बड़ा परिंदा है पंद्रह सौ दो हज़ार तो पॉइंट टू एम एल ये लगाएंगे, इसके साथ मिक्स करेंगे। इसके अंदर एक और ज़बरदस्त ड्रग है जो मेरी फेवरेट ड्रग है, वो है Flunixin Meglumine. आप स्क्रीन के ऊपर इन इंजेक्शन का क्लोज शॉट देख रहे होंगे। Flunixin Meglumine जो ड्रग है ये non steroidal anti inflammatory drug है जो सोजिश को कम करेगी, साइनसिस को सोजिश हो गई है, पेन हो रही है बहुत ज़्यादा, सर भारी है परिंदे का, घुटनों में पेन हो रही है, बॉडी में पेन है, उसको कम करेगा, साथ साथ बुखार को भी डाउन करेगा। ठीक है जी, तो आपने डुआसोल को भी साथ मिक्स करना है। अब आपने अपने बर्ड को देनी है एनर्जी। अब जाहिर है उसको प्रॉब्लम तो आ गई है, आपने Antibiotic दे दिया, Antibiotic का स्ट्रेस भी तो होता है, तो स्ट्रेस से निकालने के लिए, एनर्जी को बूस्ट करने के लिए खाना पीना छोड़ दिया उसने, दो दिन से कुछ नहीं खाया, ढीला होकर बैठ गया, लूज ड्रॉपिंग किए जा रहा है, वजन कम कर रहा है, उस सूरत में फिर आप साथ में लगाएंगे M E Y com. M E Y com आप साथ में लगाएंगे तो उसके लिए इसमें देखें सारे अमाइनो एसिड्स हैं और इसमें विटामिन सी भी है और कैल्शियम, मैग्नीशियम सल्फेट, इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह भी हैं, एनर्जी को बूस्ट करेगा। ये लगेगा one M L for five K G body weight. कितना? One M L for five K G body weight लगेगा, यानी कि अगर एक किलो का परिंदा है तो पॉइंट टू एम एल इसका लगाएंगे, अगर एक किलो से ज़्यादा है तो पॉइंट फोर एम एल। तो आप क्या करेंगे, सिरिंज में सबसे पहले इंजेक्शन भरेंगे ये पॉइंट वन एम एल अगर एक किलो का परिंदा है, फिर पॉइंट एम एल डुआसेल का, उसके बाद फिर पॉइंट एम टू एम एल भरेंगे एम ई वाई कॉम का, उसको मिक्स करेंगे हल्का सा ऐसे शेक करके बर्ड की चेस्ट में यहाँ इंजेक्ट कर देंगे, दिल की दूसरी तरफ इस तरफ आप इंजेक्ट कर देंगे। अगर आपने इंजेक्शन लगाने का तरीका देखना है तो वीडियो का लिंक ऊपर दे रहा हूँ, आप जाके क्लिक करके देख सकते हैं। तो ये किस सूरत में देंगे आप? आपने देना है जब आपके बर्ड को सांस का मसला है, साथ साथ उसको बुखार है, खाना पीना ऑफ कर गया, ढीला होकर बैठ गया, जो मैंने निशानियाँ आपको शुरू में बताई हैं। इसके साथ साथ आपने ये आपने तीन से पाँच दिन आप इंजेक्ट कर सकते हैं, तीन दिन मिनिमम है, चौबीस घंटे बाद दोबारा लगाना होता है। इसके साथ साथ आपने उसको नरम ग़िज़ा देनी है, उसको आइसोलेट करना है, आईसीयू में रखना है। इसके अलावा तो आप लाइजोवेट सिरप का इस्तेमाल करें या लाइजोजाइम का इस्तेमाल करेंगे ताकि उसकी इम्यूनिटी और बेहतर हो। और आपने उसको वहाँ फीड देनी है, नरम हाथ से खिलानी है जब तक वो खुद खाने के काबिल नहीं हो जाता। प्रोबायोटिक्स का लाजमी इस्तेमाल करना है ताकि जितने भी इंजेक्शन हम दे रहे हैं या पानी में मेडिसिन दे रहे हैं उससे गट हेल्थ जो डिस्टर्ब हो रही है वो सेट हो जाए। तो आपने गट केयर नाम का साशे, तस्वीर आप देख रहे हैं, एक साशे को एक लीटर पानी में हल करके आपने पिला देना, या आधा चम्मच दही उसको खिला देना एक परिंदे को। इंजेक्टेबल्स थे आपके परिंदे के सांस के मसाइल को हल करने के लिए।
आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक के बटन को छू के मुझे बताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा।
अगर आप मुझसे राब्ता करना चाहते हैं, मेरा व्हाट्सएप का नंबर नीचे दिया जा रहा है, मुझे आप इस पर राब्ता कर सकते हैं। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाह रहे हैं तो मेरा पेड व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव डिस्कशन के लिए इसी चैनल के ऊपर हर इतवार को दोपहर दो बजे मैं लाइव आता हूँ, मैं से आप लाइव डिस्कशन कर सकते हैं। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज के ऊपर भी फॉलो करें, POULTRY WITH DR KAMRAN। Facebook के ऊपर भी ये वीडियोज़ अपलोड होती हैं। Instagram के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Dr Kamran Haider के नाम। अगर आप मुल्क से बाहर हैं और आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं, आप मुझसे कोई कंसल्टेशन लेना चाह रहे हैं, तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल रहा हूँ, PATREON डॉट कॉम के ऊपर जाके जो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं इनमें से कोई सब ये एक पैकेज सब्सक्राइब कर सकते हैं पर मंथ के हिसाब से। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।